मामुपेत्य पुनर्जन्म दुःखालयमशाश्वतम् नाप्नुवन्ति महात्मानः संसिद्धिं परमां गताः। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूं, ये वो कुंडली है जो मैं इस हफ्ते मैंने चुना हुआ है। इनका नाम है, ये कमेंट के माध्यम से कुंडली चुनी गई है। मैंने आप लोगों से हर बार ये बात कही है कि प्रत्येक दिन के कार्यक्रम को देखने के बाद कार्यक्रम को अंतिम तक देख करके और उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस जरूर लिखिए और साथ ही साथ अपना सवाल भी जरूर लिख दिया करिए। रविवार का कार्यक्रम अवश्य देखा करिए और साथ ही साथ बस यही है। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूं ये जम्मू कश्मीर से हैं। आ, वहीं जहां लाल चौक पे झंडा फहराने से पता नहीं ये लोग कितने कितने तिकड़म और पता नहीं कितने कितने आ, शोर मचाते थे, वही जम्मू कश्मीर। आ, वहीं की ये कुंडली है। संदीप पठानिया नाम है इनका। श्रीमान संदीप जी, आपने सवाल तो लिखे हैं, जैसे इन्होंने सवाल लिखा है कि काफी कर्ज में हूं और कुंडली से संबंधित कुछ सवाल हैं इनके, गुरु के बारे में, शनि के बारे में, राहु यहाँ अष्टम सप्तम भाव में 8 नंबर की राशि में बैठे हैं तो कैसा फल करेंगे, चलित कुंडली में परिवर्तन हो रहा है वो कैसा रहेगा, उसके बाद शुक्र चंद्रमा का प्रभाव कैसा रहेगा, ये जो युति बनी है वो कैसा रहेगा, सब कुछ बताऊंगा। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। आरंभ से लेकर के अंतिम तक प्रत्येक दिन का कार्यक्रम अवश्य देखा करिए। और नवांश कुंडली के बारे में भी चर्चा करूंगा जो खाली है, दशमांश कुंडली के बारे में भी चर्चा करूंगा जो भरी हुई है। अनुष्का जी ने मुझे कुछ ऐसा लिखा था जैसे चार और जैसे घड़ी में चार बज के चार मिनट होते हैं ना, वहां पे उन्होंने लिखा था चार बज के चार मिनट। मैंने जब वहां पे टैप करा तो मेरे वीडियो के जो है वो चार बज के चार मिनट से वो वीडियो शुरू हो जाता है। वो कैसे होता है मुझे जरूर बताइएगा। मैंने ये जो टेक्निक देखा था वो ध्रुव राठी जी की कुंडली, मतलब ध्रुव राठी जी के वीडियो में देखा था। वो वहां पे मैं कभी-कभी मेरे भाई साहब देखते हैं तो वहां पे मैंने देखा था उनका डिस्क्रिप्शन, तो वहां पे क्लिक करता था उस टाइम पे, तो वीडियो उस टाइम पे खुल जाता था। उसे जरूर बताइएगा मुझे फोन करके। मैंने आपको इस वजह से भी अपना फोन नंबर दिया था कि आप मुझे जरूर संपर्क करके बताइएगा, या अन्य भी कोई दर्शक अगर जो ये जानते हो कि ये कैसे होता है, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में अगर वो लिख दिया जाता है वो टाइम, तो कई बार होता है कि उस टाइम पे मैंने कुछ अच्छी बातें कही हैं कार्यक्रम में, जैसे कोई सूत्र वगैरह, तो वो आप लोगों को आसान हो जाएगा देखने में या नोट वगैरह करने में। तो मुझे उस चीज को जरूर बता दीजिएगा, ये बात मैंने कही थी। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। आरंभ से लेकर के अंतिम तक की यात्रा है, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बैठे रहिए। यूं शुरू करूंगा और यूं झट से बता दूंगा सब कुछ।
इनका जन्म हुआ है 13 जुलाई 1975 को। यह है आषाढ़ माह। व्यक्ति जो होता है वो थोड़ा बहुत ज्यादा सुंदर तो देखने में नहीं होता, पर ठीक ठाक है। दक्षिणायन में जन्मे होने के कारण जीवन में समस्याएं भी बनी रहेंगी और परेशानियां यूं आती रहती हैं। परेशानी इस मामले में कि अर्थ की परेशानी हो, मानसिक सुदृढ़, आ, जो स्थिति होती है, सुदृढ़ता को जिस अवस्था में मन और बुद्धि को होना चाहिए उतना नहीं होता है। विपरीत परिस्थितियों का जीवन में निर्माण होता रहता है। वर्षा ऋतु में जन्मे होने के कारण दिमाग भी अशांत सा रहे और विचारों की उपलब्धता और उपजाऊपन की स्थिति ज्यादा रहती है। दिमाग चिंतित ज्यादा होता है और हर छोटी बात को बड़ी बात बनाता रहता है। शनिवार के जन्मे होने के कारण व्यक्ति जो होता है वो उसके काम थोड़े से रुकते रुकते से होते हैं, पर फिर भी वो बहुत ज्यादा की इच्छा रख लेता है कई बार, और वो जब पूरा नहीं होता तो कुंठा से ग्रसित हो जाता है। इस वजह से यहाँ पे आपको हमेशा ही अपने जीवन में एक्सेलेटर पे पांव रखना ही होता है। आप कभी भी उसे छोड़ नहीं सकते। हमेशा रखेंगे पांव तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। ये डोरी ऐसी ही चलती रहती है। आपकी कुंडली में शुक्ल पक्ष के पंचमी तिथि के chandrama पापक, तो जरा गौर करिए जिस तरीके से इन्होंने जो सवाल जिस तरीके से लिखा हुआ है उस आधार पर मैं इतनी सी बात कहता हूं कि chandrama पापक होंगे और दक्षिणायन में जन्मे होने का प्रभाव kamjor होगा। व्यक्ति के जीवन में शनिवार का प्रभाव आप कैसे देख रहे हैं, jyotish बड़े प्रभाव की चीज होती है और जो लोग नहीं समझते वो तो चलिए खैर जो हैं सो हैं ही, लेकिन जो समझते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कम से कम वो बुद्धिमानी का परिचय तो अवश्य देते हैं और वो होते भी हैं। बाकी बुद्धिमानी का उल्टा जो होता है वो वो लोग होते हैं जो इस पे भरोसा नहीं करते या फिर ज्योतिषियों को आ, अलग तरीके से दृष्टिकोण से देखते हैं। शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि के chandrama पापक, इस वजह से अब आय के लिए व्यक्ति को लड़ना पड़ता है और प्रत्येक काम में मेहनत मशक्कत भी बनी रहती है। आप बैलेंस कई बार करने में असफल हो जाते हैं चीजों को, ये बात भी दिखती है। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र व्यतिपात योग, ये कष्टदायक होता है। जिस तरीके से इन्होंने लिखा था और जो योग और नक्षत्रों का प्रभाव दिख रहा है उसके आधार पर इस कुंडली में इनका जन्म शुक्र के ही नक्षत्र में हुआ है और ये शुक्र से ही प्रभावित भी हैं। भूमि तत्व की राशि बनी है और राशि के अधिपति स्थिर राशि में बैठे भी हैं। ये चीजें स्थिरता से जीवन में चीजें होती हैं। बहुत जल्दी आप ना तो प्रोग्रेस करते हैं और ना बहुत ज्यादा जल्दी आपको चीजें मिल जाती हैं, ऐसी स्थिति होती है। क्षत्रिय वर्ण और मनुष्य गण के होने का प्रभाव रहेगा, इस वजह से व्यक्ति के ऊपर छल, दंभ, द्वेष, ईर्ष्या, चीजों को पाने की इच्छा, लोभ, लालच भी कई बार होती है। मनुष्य गण के होने के कारण व्यक्ति कामातुर भी है, इच्छा से संपन्न भी है और इच्छा को पूरा करने का दबाव भी काम करेगा। दुनिया में और माया में वो फंसा हुआ है, उलझा हुआ है। ये तो बात इनके पंचांग की थी, पर इस पंचांग में सबसे अच्छी बात क्या थी? इस पंचांग में मेहनत बड़ी अच्छी है। व्यक्ति मेहनती हो सकता है। जीवन में अपने यश को प्राप्त करने के लिए किसी भी अवस्था तक और किसी भी हद तक व्यक्ति आसानी से जाता है और उसको पूरा करने का दमखम भी होता है और वो करता भी है। इसके अलावा शनिवार के जन्म होने के कारण व्यक्ति न्याय करता है, किसी के साथ अन्याय नहीं करता। उसके साथ भले ही अन्याय होता रहे, पर वो दूसरों के साथ कभी भी अन्याय नहीं करना चाहता। हाँ, जो क्षत्रिय वर्ण होता है, इसके आधार पर व्यक्ति जो है वो थोड़ा दबंग है, दबंग किस्म का है, ये बात भी दिखती है। ये तो आपके पंचांग की कमजोरी रही, आ, जो कि आपका जन्म दक्षिणायन में हुआ, पर ये purvjanm के कृत्यों के आधार पर होता है, उस पर बहुत ज्यादा अब परेशान होने वाली कोई बात नहीं, अब आप उसमें उसमें कुछ भी नहीं कर सकते। अब आपकी कुंडली में grahsthiti बता देता हूं। ये वृषभ लग्न की कुंडली, जहां लग्न के साथ साथ शुक्र छठे भाव के अधिपति होते हैं, पर कारक नहीं होंगे। लेकिन शुक्र वृषभ लग्न की कुंडली में नीच या नीचाभिलाषी होने के बावजूद भी परिणाम करते रहते हैं। इस कुंडली के लिए द्वितीय भाव के अधिपति और साथ ही साथ पंचम चतुर्थ पंचम भाव के अधिपति बुध इस कुंडली में कारक होते हैं और उनका ठीक होना आपको धन और यश दोनों दे सकता है, विद्या से संपन्न और पुत्र का प्रेम आदि मिल सकता है। अगर ये kamjor रहेंगे तो इन चीजों में कमजोरी या फिर व्यक्ति को धन का या फिर कई बार सुदृढ़ स्थिति को प्राप्त करने में व्यक्ति को मशक्कत ज्यादा करनी पड़ती है। अगर बुध के साथ शनि बैठे होंगे तो ये बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि बुध पंचम के अधिपति और शनि दशम के अधिपति होकर के yogkarak स्थिति पैदा कर रहे हैं, क्योंकि सूर्य चतुर्थ के अधिपति और दशम के अधिपति, ये राजयोगों की भांति ये ग्रह का परिणाम, ये द्वितीय भाव इनकी कुंडली का सबसे बलवान भाव बन रहा है। क्लियर है? तृतीय भाव के अधिपति chandrama होते हैं, जो जन्म कुंडली में जाकर के सिंह राशि का निर्माण कर रहे हैं, जिसके ऊपर अभी शनि की साढ़े साती और ढैया का कोई असर नहीं है। वो शुक्र के साथ बैठ करके व्यक्ति को मजबूती से उसके आर्थिक विपन्नता को दूर करने का परिणाम प्राप्त करवाएंगे, लेकिन मेहनत के बाद, क्योंकि शुक्र तो चलो इस कुंडली में कारक नहीं होते, पर chandrama भी इस कुंडली में बहुत अच्छे नहीं होते। वो trikbhav के अधिपति होकर के व्यक्ति को, यानी कि मेहनत करने के बाद व्यक्ति को मानसिक शांति मिलती है। मैं गंभीर हूं, आप भी हो जाइए, समझ में आ रही होंगी बातें। चतुर्थ स्थान के अधिपति सूर्य इस कुंडली में 5 अंक अच्छा रहेगा, और सूर्य यानी कि सिंह राशि, धनु राशि और मीन राशि, ये इस लग्न के लिए शत्रु राशियां होती हैं, इस वजह से इनसे बच के रहना चाहिए। mitrata कन्या और मकर और कुंभ से कर सकते हैं। क्लियर है? छठे भाव के बारे में चर्चा करी, सप्तम भाव के बारे में, छठे भाव के बारे में चर्चा करी। सप्तम भाव के अधिपति मंगल और बारहवें भाव के अधिपति मंगल इस कुंडली में मारक, प्रबल मारक के रूप में इस कुंडली में गुरु भी होंगे और मंगल भी होंगे। मंगल मारक होंगे और गुरु सहायक मारक के रूप में उपस्थित होंगे। इसका मतलब है कि इस कुंडली में गुरु और मंगल अगर kamjor रहें थोड़े तो चलेगा, पर गुरु अपने वास्तविक परिणाम को देने से अगर छूट जाएंगे या अगर उनका प्रभाव वास्तविक नहीं मिलेगा तो उसका कारण यही होगा कि व्यक्ति के जीवन में अगर कष्ट की स्थिति ज्यादा बन रही है, इसका मतलब है कि इस कुंडली में गुरु के kamjor होने के कारण, और साथ ही साथ अगर व्यक्ति के अंदर साहस की कमजोरी हो रही है तो वो मंगल के kamjor होने के कारण, अगर ऐसी स्थिति है तो।
वस्तुतः इस कुंडली में मंगल अच्छे नहीं होते और देवगुरु बृहस्पति अच्छे नहीं होते, साथ ही साथ chandrama अच्छे नहीं होते। ये तीन स्थितियां। बुध यहाँ द्वितीय भाव के अधिपति हैं, ये मृत्यु के कारण का भाव होता है। तो यहाँ पे जब व्यक्ति के जीवन में जो भी समस्याएं बनेंगी वो दो तरीके की बन सकती हैं। ध्यान से समझिए, मेरी तरफ देख करके, कहां देख रहे हैं आप लोग, इधर देखिए। यहाँ पे जो भी समस्या बनेगी जीवन में वो कैसी बनेगी, इसका मतलब है कि जब आप व्यक्ति के चिंता के कारण को समझना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले द्वितीय भाव को देखना होगा, क्योंकि विचारों के उत्पन्न होने का भाव यही होता है। और बुध संतान होता है तो व्यक्ति संतति के एस्टेब्लिशमेंट को लेकर के, और बुध व्यापार का कारक होता है तो व्यापार को लेकर के, और साथ ही साथ बुध धन भाव में बैठे हैं धनेश होकर के, तो धन को लेकर के चिंतित होगा। इसके जीवन की चिंताएं प्रायः इन तीन विषयों पे ही केंद्रित होंगी। पक्की बात बताता हूं, व्यवसाय, पुत्र और धन, जिसमें से धन की समस्या तो सबके साथ होती है और धन तो किसी को कितना भी दे दो वो कभी पूर्ण नहीं होता। बुध पुत्र होता है और जन्म कुंडली में पंचम भाव के अधिपति है, इस वजह से इसकी चिंता इसको होती रहेगी। और बुध धन भाव में बैठे हैं, इस वजह से धन से संबंधित चिंता देते रहेंगे, और साथ ही साथ वो कारण है तो चिंता का कारण ये बनेगा। क्लियर है? यहाँ पे जो युतियां बनी है ना, यहाँ ये ये यहाँ जो आप देख रहे हो, यहाँ बुध शनि और सूर्य का, ये सबसे अच्छा है इस कुंडली के लिए, बहुत अच्छा है। अब ये कोई ये ना कह दीजिएगा कि वहां सूर्य और शनि बैठे हैं। मुझे ऐसे लोगों से बड़ा, जब मुझसे लोग कई बार सवाल, जब फोन पे बात होती है तो कई बार पूछते हैं पंडित जी यहाँ पे तो सूर्य शनि एक साथ बैठे हैं तो माता पिता पिता के साथ नहीं बनेगा काम। सच्ची बोल रहा हूं, ऐसा नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता है। आप लोगों को पता नहीं ये कहां से बात चली है कि सूर्य और शनि एक साथ बैठ जाएंगे तो पिता के साथ और पुत्र के साथ नहीं बनेगी। ऐसा नहीं है और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि जन्म कुंडली में सूर्य और शनि, यहां पे देखिए शनि जो है वो दशम स्थान के इस कुंडली के लिए भाग्येश है। मैं उन लोगों के लिए थप्पड़ लगाने की बात कर रहा हूं जो थोड़े कम बुद्धि के हैं और जो ज्योतिष के जानकार नहीं होते पर खुद को ज्योतिषी मान बैठे हैं। बाकी लोग तो आप लोगों को मैं पूजा और पूजनीय मानता हूं, आप लोग इसको दिल पर मत लेना। तुम्पा मेहती एक मेरी दर्शिका है, वो कई बार मुझे डांट देती है कि आप ऐसे कैसे बोल सकते हो। ऐसा नहीं है, मेरे दर्शक मुझे जानते हैं कि मैं प्रेम से ये बात बोल रहा हूं, ये बात है। तो यहाँ पे जो शनि बैठे हैं वो चतुर्थ स्थान के अधिपति और सूर्य जो बैठे हैं वो चतुर्थ स्थान के साथ अधिपति होकर के दशम भाव के अधिपति। गौर करिए तो यहाँ पे सूर्य और शनि का एक साथ बैठना बड़ा अच्छा हो जाएगा, और क्योंकि पंचम भाव के अधिपति के साथ बैठ रहे हैं तो ये राजयोगों की भांति परिणाम करने वाला हो जाएगा। यहाँ पे सूर्य और शनि का एक साथ बैठना कभी भी खराब नहीं होगा। और बिल्कुल ये इस तरीके की कुंडली मेरे पास एक और आई थी जिसमें मैंने वीडियो में ये बात कही थी कि चतुर्थ और दशम के अधिपति एक साथ अगर धन भाव में, वही वहां भी वही स्थिति बनी थी, और मैंने उस बात में भी यही बात कही थी कि ये योग नहीं राजयोगों की भांति परिणाम करने वाले होंगे। पर जरा व्यक्ति के सवालों पर सीधे अगर लेकर के आऊं, इनके ऊपर अभी rahukidasha चल रही है, और rahukidasha जब चल रही है और व्यक्ति बहुत परेशान है, इनका कोई भी काम बन नहीं रहा है, कोई भी काम जो है वो लाइन पे नहीं आ रहा है या फिर गड़बड़ हो रही है चीजें। राहु यहाँ वृश्चिक राशि के बैठे हैं और यहाँ वो नीच के होकर के इस कुंडली में पीछे का परिणाम भी दे रहे हैं, चलित कुंडली में पीछे। इसका मतलब है कि वो व्यक्ति को ऋण में रखेंगे, रखेंगे और साथ ही साथ व्यापार और दैनिक जीवन को प्रभावित करेंगे। और गौर करिए, जब आप सप्तम भाव पे विचार कर रहे हैं तो आपको नवांश भी देख लेना चाहिए खाली। नवांश kamjor हो रहा है, क्योंकि गौर करिए तो नवांश अगर केंद्र kamjor तो व्यक्ति का दाम्पत्य भी kamjor और पत्नी से कई बार सहयोग उतना नहीं मिल पाता जितने की वो अपेक्षा करता है। ऐसी स्थिति बनती है। या व्यक्ति का समाज जो होता है वो उसको उतना आगे, हालाँकि ये एक गौर देखिए, गु-, गुरु की राशि स्वग्रही है, गुरु यहाँ देख रहे हैं पर कन्या राशि को देख रहे हैं, बहुत अच्छी राशि नहीं है गुरु के लिए, लेकिन गौर करिए तो यहाँ पे शनि की दृष्टि गुरु पे जा रही है, जो व्यक्ति के सुप्रभावों को या व्यक्ति के प्रभाव जो अच्छाई का प्रभाव होता है उसको मंद करने का काम कर रहे हैं। वस्तुतः वो इस कुंडली के लिए भाग्येश होकर के देखेंगे तो भाग्य का लाभ व्यक्ति को मिलेगा। व्यक्ति जीवन में भाग्य और कर्म के सहारे व्यक्ति धन भी अर्जित करेगा, क्योंकि भाग्य और ध-, दशम के अधिपति धन में बैठे हैं, तो कर्म और भाग्य दोनों साथ में चलेंगे और व्यक्ति को धनवान भी बनाएँगे। परंतु परिणाम प्राप्त करने के समय पे व्यक्ति को कमजोरी भी मिलेगी, क्योंकि वो बुध जो बैठे हैं वो आर्द्रा नक्षत्र में बैठे हैं, जिसके अधिपति राहु नीच के हैं। इस कारण से व्यक्ति के जीवन में परिणाम उतना प्राप्त नहीं होता है जितना होना चाहिए। बात समझ में आ रही होगी मैं जो बोल रहा हूं। कारण यहां यह है, यहां राहु ठीक नहीं है, इस वजह से ही राहु की समस्त दशाएँ व्यक्ति को कमजोरी के लिए लेके जा रही हैं। राहु की दृष्टि यहां गुरु के ऊपर यह अच्छी नहीं, राहु की दृष्टि यहां यह ठीक है, बब्बर बनाए, मेहनती बनाए, हठी बनाए, प्राप्त करने के लिए व्यक्ति हमेशा जीवट रहता है, क्योंकि यहाँ पे राहु की कर्क राशि बन रही है, यहाँ भी पराक्रम भाव पे बहुत अच्छी तो दृष्टि यहाँ भी नहीं जा रही है, इस वजह से यहाँ के लिए कमजोरी तो, और यहाँ पे प्राप्त नहीं करा रहे हैं। अपनी दशा काल में व्यक्ति कुछ भी देने वाला बन ही नहीं रहा है, उसको वो चीज राहु दे ही नहीं रहे हैं। और साथ ही साथ प्रभावित किसको कर रहे हैं, दशम भाव से केंद्र में और चतुर्थ भाव से केंद्र में। इस कारण से सुख, मानसिक शांति छीन रहे हैं और व्यापार का और कर्म क्षेत्र को kamjor करने का ठेका ले रखा है। ये बात है। आपने ये सवाल पूछा था कि राहु की दशा में मुझे इतनी सारी चीजें क्यों नहीं मिली, या फिर ये बात अगर राहु को यहाँ घटित होते देख रहे हैं तो आखिर ये चीज क्यों kamjor पड़ रही है। इस बात को समझना होगा। राहु केंद्र में बैठे हैं जिसके अधिपति इस कुंडली के लिए marak होते हैं। आप जरा गौर करिए तो शनि <clears throat> के ऊपर किसी भी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं है, किसी भी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं है, कोई शुभ ग्रह उसके साथ नहीं बैठा। बुध बैठे हैं इस कुंडली में तो बहुत अच्छी बात है कि गनीमत है कि वो बुध कम से कम उनको एक पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं, पर वस्तुतः वो पापग्रह के साथ बैठे हैं और दो दो पापग्रहों के साथ सूर्य और शनि के साथ बैठने से बुध भी यहाँ पापक हो जाएँगे। वह स्वग्रही होकर के बैठा है तो धन व्यक्ति को मिलता रहे, धन मिलता रहे, पर राहु के बाद गुरु की जो दशा आएगी वो भी आपकी कुंडली के लिए बहुत अच्छी नहीं है।
तो मशक्कत अभी बाकी है, पर वस्तुतः अगर गुरु कितने भी खराब होंगे तो कुछ ना कुछ तो दे ही देंगे, और उसका कुछ देना भी आपके लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा। आप गौर करिए, नवांश कुंडली में यहाँ का जो trikbhav का अधिपति है वो यहाँ पे लग्नेश बन रहा है और लग्न के अधिपति होकर के chandrama पराक्रम कराते नजर आ रहे हैं। यहाँ पे गुरु जो है वो स्वग्रही, यहाँ भी गुरु स्वग्रही, गुरु बली हो जाएंगे। अब जरा समझिए, आपने rahukidasha से तो आशाएं छोड़ रखी हैं। राहु जो है वो जन्म कुंडली में अनुराधा नक्षत्र के बैठे हैं, जिसका अधिपति शनि धन भाव में बैठे। राहु के ऊपर किसी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, इस वजह से भी राहु का प्रभाव kamjor, क्योंकि वो गुरु देख भी रहे हैं और मंगल देख भी रहे हैं, तो ये दोनों इस कुंडली के लिए अच्छे नहीं होते, क्योंकि मंगल की दृष्टि आठवीं पड़ेगी राहु पे और गुरु की दृष्टि नौवीं पड़ेगी। मंगल जहां बैठते हैं वहां से आठ घर आगे, चार घर आगे और सात घर आगे देखते हैं, तो एक दो तीन चार, नीच की दृष्टि तो पराक्रम का परिणाम kamjor. मंगल की सातवीं यहां भी बहुत अच्छा नहीं, सामान्य है, इस वजह से शत्रु और जीवन में विपरीत परिस्थिति के समय व्यक्ति ढाढ़स और साहस अपने बल पे रखता है, बाहर से उसको कुछ भी नहीं मिलता है। क्लियर है? और मंगल की आठवीं दृष्टि यहां पे पड़ेगी तो व्यक्ति की कुंडली में अपनी राशि को पड़ेगी तो व्यापार के लिए वो ठीक रहे, पर राहु वहां बैठे हैं, इस वजह से वहां पे damptya में तो कमजोरी कई बार नहीं मिलती है, लेकिन राहु के कारण और मंगल की दृष्टि पड़ जाने के कारण वो भाव उतना परिणाम नहीं दे पाता है। लेकिन गुरु की पांचवी दृष्टि यहां म-, भाई बहनों के साथ और व्यक्ति को पराक्रम और व्यक्ति के कम्युनिकेशन को और व्यक्ति के बर्ताव करने का जो भाव है वो ठीक रहेगा। यहां के लिए सामान्य परिणाम देंगे, बहुत सामान्य, लेकिन यहां के लिए गुरु की दृष्टि अच्छी होगी। इसका मतलब है कि गुरु की दशा में जब भी व्यक्ति आए या गुरु में मंगल चले या गुरु में जब गुरु की दशा चलेगी तो व्यक्ति धन कमा सकता है, उसका व्यापार अच्छा हो सकता है या उसका कुछ काम हो सकता है। पर यह दशा अभी बहुत लंबी है राहु वाली, 2030 तक। गणेश चतुर्थी का व्रत अभी से ही शुरू कर लेना चाहिए बिल्कुल, और गणेश जी के मंत्रों का जप भी शुरू कर लेना चाहिए। अगर हो सके तो वट वृक्ष के ऊपर, वट वृक्ष के जड़ में दूध अर्पित करना चाहिए। एकादशी का व्रत आपको करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि वो राहु भी तो पलट के दे रहे हैं, पलटवार कर रहे हैं, और नीच का राहु खराब हो जाता है। केंद्र में अगर कोई भी ग्रह नीच का बैठा हो तो वो केंद्र के बल को kamjor कर देता है। ये बात हमेशा याद रखिएगा, खास करके तब, हालांकि यहां पे गुरु का बल बढ़ेगा क्योंकि वो वर्गोत्तम हो जाएंगे और वर्गोत्तम ग्रह बली हो जाता है। अगर कोई भी ग्रह, मान लीजिए यहां पे गुरु नीच के हो जाते, यहां भी नीच के हो जाते, तो ये बा-, ये भाव के बल को बढ़ाने के साथ साथ अपने स्वयं के बल को भी बढ़ाने वाले हो जाते हैं। यहां लाभ बढ़ाएंगे, यहां भाग्य का बल बढ़ेगा। उस गुरु के ऊपर chandrama की और गुरु chandrama के ऊपर गुरु की दृष्टि बढ़ेगी तो व्यक्ति की पत्नी जो होती है वो कई बार बहुत ज्यादा तीव्र बुद्धि की और साथ ही साथ भाग्यशाली साबित होती है। हालांकि मैं एक बात कहूं तो damptya के बाद व्यक्ति बहुत ज्यादा फ्लरिश किया है एक टाइम पे, लेकिन उसके बाद नीचे वो नीचे भी गया है। एक वक्त के बाद व्यक्ति नीचे भी गया है, ये बात भी मैं देख रहा हूं। एक समय पे तो लगा होगा कि मेरी पत्नी मेरे लिए भाग्यशाली है, पर एक वक्त के बाद ये जो मनोदशा है या ये जो विचारधारा है या जो धारणा बनी है वो टूटती हुई भी नजर आई होगी, ये बात भी दिखती है। ये राहु की दशा आपके लिए ठीक नहीं जा रही है और नहीं जाने का कारण यहां मैंने बताया। दूसरी बात, ये राहु यहाँ पे धन हानि के कारण भी बन रहे हैं, हालांकि उनकी राशि स्वग्रही है तो धन खाली ले रहे हैं, दे नहीं रहे। उसके बाद राहु की यहाँ पे दृष्टि chandrama पे, इस वजह से धन को सही दिशा में ले आने में उनको दिक्कत आ रही है या खर्च ही खाली करवा रहे हैं। राहु की दृष्टि यहाँ जो व्यक्ति के जीवन में कई बार खाली चिंता करने का कारण बन जाती है या ऋण में डालने का कारण बन जाती है, उबारने में मदद नहीं करती है। और यहाँ पे राहु की दृष्टि उच्च की। अब एक बात और बताता हूं, यहां से राहु केंद्र में थे, दशम स्थान के अधिपति जन्म कुंडली में अपने भाव से पंचमस्थ थे, ये अच्छी बात थी, लेकिन वो बुध के साथ बैठे थे तो ये भी अच्छी बात है, सूर्य के साथ बैठे थे ये भी अच्छी बात थी, इस भाव से गुरु केंद्र में है ये भी अच्छी बात है, इस भाव से केंद्र में शुभ ग्रह की राशि बनी है जिसपे शुभ ग्रह गुरु की दृष्टि है, पर वो अष्टमे से, इस वजह से व्यक्ति को कई बार मशक्कत, हालांकि सामान्यतया थोड़ी सी, लेकिन यहां पे राहु की दृष्टि यहां पे अच्छी जाएगी, इस वजह से राहु की दशा कर्म क्षेत्र के लिए कई बार, अब मैं एक बात कहूं तो 24 से लेकर के 27 तक वाली जो दशा रहेगी वो आपकी ठीक रहेगी, क्योंकि राहु की दृष्टि यहां पे जो पड़ रही है वो शुक्र की राशि पे पड़ रही है। राहु की दृष्टि यहां पे जो पड़ रही है वो शुक्र की राशि पे पड़ रही है। व्यक्तित्व को 2024 यानी कि 22 ये चल रहा है, 22 और 23 किसी भी तरीके से निकालना ही होगा। 24 के फरवरी से आपकी कुंडली में वक्त अच्छा देख रहा हूं जो आपको एक जो है वो सकारात्मक प्रभाव दे सकता है और आपके प्रभावों को विकसित कर सकता है 2024 के फरवरी में। अभी तो फिर भी आपकी कुंडली में मैं समझता हूं कि 2023 के जनवरी तक अगर स्थिति खराब नहीं है तो बुध को बल थोड़ा kamjor मिल रहा है और उस पर किसी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, शनि के ऊपर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं, गुरु के ऊपर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं, उल्टे राहु और शनि से प्रभावित हो जा रहे हैं। शनि की तीस दसवीं और राहु की पांचवी, तो गुरु का जो प्रभाव है वो इस भाव को kamjor कर दे रहा है। साथ ही साथ आपके प्राप्त होने वाले भाव पे शनि और राहु के प्रभाव के कारण व्यक्ति के जीवन में लालच भी समाहित हो रहा है इस वजह से। लेकिन चूंकि लाभ भाव के अधिपति लाभ में बैठे हैं, पंचम के अधिपति स्वग्रही होकर के बैठे हैं, इस वजह से व्यक्ति छोटे मोटे इनकम को शेयर सट्टेबाजी या सूद वगैरह पे भी पैसे लेकर के कमा सकता है। गौर करिएगा, गुरु वहां बैठे हैं तो बहुत ज्यादा आप किसी को प्रताड़ित करके भी पैसे नहीं कमा सकते, आप सामान्य पैसे कमा सकते हैं, क्योंकि chandrama आपकी कुंडली में पहले ही kamjor है। अब जरा गौर करना, तो एकमात्र इस सवाल को देखने के लिए कि मेरी कुंडली में शेयर सट्टेबाजी का योग है कि नहीं है, मैंने क्या-क्या चीजों का जिक्र करा।
गुरु जो एकादशवें के अधिपति हैं, पंचम जो बुध जो पंचम के अधिपति हैं, साथ ही साथ चंद्रमा और साथ ही साथ सूर्य और साथ ही साथ उस भाव पे पड़ने वाले ग्रह की दृष्टि, इतनी सारी चीजों को देखना होता है, तब जाकर के आप एक परिणाम पे पहुंचते हैं। पर वस्तुतः अगर आप देखेंगे तो खाली पंचमेश ठीक है, नवमेश ठीक है, सप्तमेश ठीक है, अरे फालतू नहीं। इतनी सारी चीजें देखिए तब किसी एक व्यक्ति को एक सवाल का उत्तर दीजिए। और ये जो जितनी जल्दी झट से देख लेता है वो उतना ही तीव्र, मतलब अच्छा ज्योतिषी कहा जा सकता है। और जल्दबाजी नहीं, देखने में जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए, नहीं उत्तर देने में जल्दबाजी होनी चाहिए। आप स्पष्ट कथन करता बनिए। देख जैसे होता क्या है कि सामान्यतया हम कई बार आपको YouTube पे इतने बड़े-बड़े ज्योतिषी की बात करता हूं, मैं सबकी बात करता हूं, जितने भी लोग हैं, मैं किसी पे आक्षेप नहीं कर रहा, पर स्पष्ट फल कथन कर्ता की कमी है। कोई भी व्यक्ति जो आपको यहां दिख रहा है वो सिर्फ ये बताएगा कि ये गुरु यहां बैठे हैं, इसका परिणाम, पर वस्तुतः वो ये नहीं बताता है कि शनि की दृष्टि है, राहु की दृष्टि है, कौन देख रहा है, कहां देख रहा है, नक्षत्र के, ये कुछ भी नहीं लोग बताते। और यही स्पष्ट फल कथन कर्ता की कमी इस दुनिया में या फिर इस क्षेत्र को kamjor करने, kamjor करने का प्रयास कर रहा है। और दरअसल यही कमजोरी भी है। हम सिर्फ भाव फल करके किसी भी जातक को संतुष्ट न तो कर सकते हैं और न ही वो होना चाहिए। सिर्फ भाव फल नहीं होना चाहिए। आप जब तक कुंडली को मथेंगे नहीं तब तक मक्खन नहीं निकलने वाला है। वस्तुतः आप पांच मिनट में किसी को kundlivishleshan करते देखते होंगे, दस मिनट में कुंडली यूं खत्म हो जाती है। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो सिर्फ ग्रह की स्थिति बता देते हैं, ये ग्रह यहां बैठा है, बाकी का काम खत्म, चैप्टर क्लोज। बिल्कुल नहीं, ये धोखा है और सिर्फ धोखा है, बाकी तो कुछ नहीं है। वो तो उसको भी पता है कि गुरु यहां बैठे हैं, पर बता क्या रहे हैं आप? इसलिए ये क्षेत्र जो है वो प्रताड़ित है, या ये इस वजह से भी ये क्षेत्र जो है वो प्रश्न चिन्ह के घेरे में आता है। मैं सच्ची बात बोलता हूं और इसका मुझे बिल्कुल भी दोष नहीं लगना चाहिए, क्योंकि आपका काम है बेतरतीबी से नहीं, आसानी से और मुक्त होकर के किसी भी दबाव में, समवक्त के दबाव में आकर के आप अगर कुंडली देखना शुरू करेंगे तो निसंदेह आप अच्छा नहीं कर सकते और आपका फलादेश गलत हो जाएगा। ये बात समझने की है। तो इतनी सारी चीजें आपको देखनी होंगी, तब जाकर के किसी एक सवाल का उत्तर देना होगा। ये बात मैंने यहां तक बताई। गौर करें तो यहां तक अब तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि मैं शुरू कहां से करूं। तो सबसे पहले लग्न से ही शुरू करते हैं। लग्न के अधिपति का दिग्बली होना और चंद्रमा के साथ बैठना, जो कि इस कुंडली के पराक्रमेश है। अब ध्यान से समझिए, तो लग्न में केतु का प्रभाव व्यक्ति को प्रताड़ित और दिमाग से, और एक चूंकि केतु क्या होते हैं, बिना शर के होते हैं, तो व्यक्ति जो है यहां पे बिना शर के और बिना बुद्धि का काम करने वाला कभी-कभी हो जाएगा। मतलब क्या होगा, उसको निर्णय लेने में दिक्कत होगी, उसको हमेशा किसी न किसी के ऊपर आलंबित होना पड़ता है, किसी वो लतिका बन जाएगा। लतिका का मतलब क्या है, वो वृक्ष नहीं बन पाता है, हमेशा किसी के ऊपर डिपेंडेंसी उसकी रहती है।
ये बात मैंने ये कही। ये लग्न में केतु का प्रभाव और लग्न के अधिपति दिग्बली सूर्य की राशि में बैठे हैं, जिसके अधिपति जन्म कुंडली में द्वितीय भाव में माता का सुख देंगे और व्यक्ति को जो है वो घर परिवार का, कुटुंब का, सब चीजों का सुख मिलता रहता है, वो किसी न किसी वजह से मिल जाएगा। क्यों ऐसा? क्योंकि चतुर्थ के कारक गुरु स्वग्रही हैं, पर अकेले बैठे हैं। पर एक बात बड़ी अद्भुत और बताता हूं, ये लोकोक्ति होती है कि भाव फल का नाश गुरु करते हैं या कारक भाव का अधिपति कारक में बैठे तो नाश करता है। ये लोकोक्ति है, ये कोई इसका सूत्र नहीं है। ये प्रत्येक कुंडली पे लागू हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। इस वजह से हमें इस पा-, इस बात पे यकीन करने में शत प्रतिशत नहीं करना चाहिए कि गुरु यहां का भावफल कमजोर करेंगे। नहीं, ये व्यक्ति के जीवन को जब तक और व्यक्ति के साथ जब तक आप बैठ करके उसका डिस्कशन नहीं करेंगे तब तक आप इस बात पे नहीं निर्णय ले सकते कि गुरु यहाँ पे भावफल का नाश कर रहे हैं। जब तक उससे बात ना हो, जब तक उसको आप समझे नहीं, जब तक आप उसको सुने नहीं। हम लोग अंधेर नगरी चौपट राजा वाली हाल है, नहीं कर सकते आप, क्योंकि कुछ चीजें जो हैं वो संतुलन में और तब तक संतुलन में नहीं आती हैं जब तक आप उसको सामने से देखें नहीं या उससे बात ना करें। मैं कई बार लोगों से कहता हूं कि व्यापार का चुनाव बात करने के बाद करूंगा, ऐसे नहीं, क्योंकि जल्दबाजी में अपनी विद्वता को सिद्ध भी नहीं करना चाहता और वो तो मैं हूं भी नहीं। ये बात है, यह यहां तक बात समझ में आ रही होगी। इसके बाद आप जरा गौर करिए तो मंगल जो है यहां से पंचमस्थ बैठे हैं, इससे चतुर्थस्थ राहु बैठे, इस भाव के फल को कमजोर करने का काम, क्योंकि इससे चतुर्थस्थ सुख होगा जहां एक नीच का ग्रह बैठा है और राहु और केतु के जद में आकर के यह भाव कमजोर हो जाएगा। इस कारण से भी व्यक्ति के मेंटल स्टेट, मेंटल जो स्टेबिलिटी होती है उसको कमजोर होते देखा जा रहा है। और यहाँ पे chandrama जो कि पापग्रह होकर के बैठे हैं, लग्नेश trikbhav के अधिपति के साथ बैठे हैं, किसी भी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, उल्टे इस कुंडली के शनि की दृष्टि शत्रु की पड़ेगी, इस वजह से भी व्यक्ति जो है वो परेशान हो जाता है। क्लियर है? क्योंकि chandrama के ऊपर शनि का प्रभाव और वो trikbhav के अधिपति हैं, लेकिन गौर करिए तो पराक्रम भाव के अधिपति और भाग्य भाव के अधिपति का संयोग बनेगा। पराक्रम भाव के अधिपति को, chandrama को शनि ने देखा है जो कि भाग्य के अधिपति हैं, तो इस वजह से व्यक्ति के जीवन में मेहनत, मशक्कत और ढाढ़स, साहस, इन सब चीजों को अपने जीवन में इकट्ठा करना ही पड़ेगा, आप उससे बच नहीं सकते। क्लियर है? धन भाव के अधिपति बुध बहुत बढ़िया बैठे हैं और उनके नक्षत्र से उनको बल नहीं मिल रहा है, इस वजह से कई बार व्यक्ति जितना सोचता है उतना कर नहीं पाता है, या जितना उसको मिलना चाहिए उतना नहीं मिलता है, परिणाम कमजोर मिल जाता है। गौर करिए तो यहाँ के अधिपति शनि और सूर्य के साथ बैठे हैं, जो कि नैसर्गिक रूप से बहुत अच्छे नहीं होते। सूर्य और बुध के बैठने के कारण व्यक्ति बुद्धिमान जरूर हो जाएगा, पर पंचम भाव के अधिपति जब शनि मंगल राहु केतु के प्रभाव में आएंगे और उस घाव, उस भाव के पीछे जन्म कुंडली में शुक्र चंद्रमा बैठेंगे तो बल तो बढ़ेगा इस भाव का और सुख भी बढ़ेगा। पुत्र का स्नेह मिलता है, पर पुत्र के कारण व्यक्ति चिंता में भी रहता है। ये बात भी दिखती है। ये बात बुध की थी। अब बात अगर चंद्रमा की करते हैं तो चंद्रमा मेहनत करा करके सुख देने वाले बन रहे हैं। चंद्रमा जो है वो पूर्व फाल्गुनी में बैठे हैं और ये शुक्र का नक्षत्र होता है, शुक्र के साथ बैठे हैं, शुक्र लग्न के अधिपति होते हैं और चंद्रमा के ऊपर किसी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं। साथ ही साथ जन्म कुंडली में उस पर शनि की दृष्टि जो कि भाग्य के अधिपति है, यानी कि व्यक्ति के पराक्रम में भाग्य का लाभ तो मिल रहा है, क्योंकि पराक्रमेश को भाग्येश और दशम भाव के अधिपति देखे हैं। मेहनत बाकी है और वो करना पड़ेगा। और जरा गौर करिए तो चंद्रमा जो है वो राहु केतु के प्रभाव में भी आ रहे हैं, क्योंकि इनसे केंद्र में दोनों तरफ राहु केतु। व्यक्ति को हमेशा ही निर्णय लेने में दिक्कत होती है। ये तो और भी जाति वाली ये तो और भी स्थिति तब जाकर के खराब हो जाती जब यही बुध यहां ना बैठ करके यहां बैठ जाते, या यही बुध चंद्रमा से केंद्र में आ जाते, तो और भी व्यक्ति को विक्षिप्त कर देते और, और भी व्यक्ति के निर्णय को परेशान करने वाले बना देते। हालांकि व्यक्ति निर्णय लिया है तो गलत भी लिया है जीवन में, क्योंकि लग्न में केतु जब तक उसके पास कोई निर्णय में सहयोगी नहीं था लेने में, तब तक उसको निर्णय गलत लेता देखा गया है और यह हुआ भी होगा। पंचम चतुर्थ स्थान के अधिपति का द्वितीय में जाना, ये माता से सुख, समृद्धि और व्यक्ति को कुटुंब का सुख ये सब दे देता है, बुद्धिमान बनाता है। साथ ही साथ व्यक्ति के जीवन में दाम्पत्य को कई बार kamjor तो नहीं, पर हाँ वहां पे एक आग सी जलती है और व्यक्ति की वाणी बड़ी ही सत्य सिद्ध होती है। वो जो जिसको बोल देता है उस पर वो लागू हो जाती है। ज्योतिष का जानकार व्यक्ति क्यों हुआ? क्योंकि जन्म कुंडली में द्वितीय भाव में शनि सूर्य के साथ बैठे थे, पंचमेश के साथ बैठे थे और साथ ही साथ अष्टम भाव के अधिपति से केंद्र में थे। इस कारण से व्यक्ति जो होता है, गौर करिए तो शनि की दृष्टि कहाँ है? शनि जो है वो भाग्य भाव के अधिपति हैं, अष्टम भाव के अधिपति गुरु के ऊपर शनि की दृष्टि, तो ज्ञान किस क्षेत्र का? गूढ़ और रहस्यमय चीजों का, इन दोनों का संबंध बना। इस वजह से व्यक्ति ज्योतिष का जानकार हो जाता है और ज्योतिष में रुचि लेता है, ये बात है। पर सत्य बोलेगा, गंभीर बोलेगा और कभी भी अतिरेक नहीं बोलता। पहाड़ का काम हो, पत्थर का काम हो, टाइल्स का काम हो, मार्बल का काम हो, कोई भी ऐसा भारी काम हो, वो भी व्यक्ति कर सकता है। कपड़ों का कारोबार भी व्यक्ति कर सकता है। उसके बाद फैशन डिजाइनिंग से संबंधित भी क्षेत्र में जा सकता है, पढ़ने पढ़ाने के क्षेत्र में जा सकता है। उसके बाद व्यक्ति जो है वो खाने पीने की सामग्री से भी संबंधित, गुरु से संबंधित कोई भी काम, शनि मंगल राहु केतु और बुध शुक्र सूर्य, इन सब चीजों को देख करके अगर मैं एक बात कहूं तो आपकी कुंडली में सबसे बढ़िया जो व्यापार अभी बन रहा है वो नेटवर्क का बन रहा है। बहुत अच्छे तरीके से आप शनि का भी व्यापार कर सकते हैं। बुध से पंचमस्थ शुक्र है तो कपड़ों का भी कारोबार बन सकता है। ये सारी चीजें बनती हैं। पंचम भाव के बारे में मैंने चर्चा करी।
छठे भाव के अधिपति शुक्र इस कुंडली में कारक नहीं होते। नवांश कुंडली में वो शुक्र जो है वो बारहवें शनि के साथ मित्र के मित्रवत ही बैठे हैं, मित्र के साथ बैठे हैं। दाम्पत्य में शैया सुख है, उसमें कोई समस्या नहीं देख रहा हूं, लेकिन केतु अष्टम में बैठे हैं, पीछे बुध, और ऐसी स्थिति में न तो शुभ कर्त्री न तो पाप कर्त्री, पर यह भाव के आगे केतु का बैठना व्यक्ति की पत्नी को भी कई बार व्यक्ति के पति मतलब इनके कारण व्यक्ति की पत्नी भी जो है वो परेशान होती है या चिंता करती है, या कई बार उनको पेट का रोग या नाभि के नीचे का क्षेत्र प्रभावित होते देखा जाता है। ये स्थिति भी, या व्यक्ति स्वयं भी इन सब चीजों से परेशान सा रहता है। सप्तम भाव के अधिपति मंगल इस कुंडली में मारक होते हैं, मैंने बात बताई थी। द्वितीय मारक के रूप में गुरु होते हैं। पांच नंबर का पांच संख्या अच्छी होगी। मित्र राशियां बताई, शत्रु राशियां बता रखी हैं। दिशा आपके लिए दक्षिण होगी, ज्यादा अच्छी। अपने जन्म स्थान से दक्षिण की तरफ आ जाइए, आप उत्तर में हैं, दक्षिण आ जाइए तो बढ़िया रहेगा। उसके बाद जन्म कुंडली में अगर बात करें तो सप्तम और बारहवें के अधिपति होकर के मंगल बारहवें बैठे हैं, पर यहाँ पे वो स्वग्रही होकर के बैठे हैं, तो व्यय को संतुलित करने का काम करेंगे। साथ ही साथ अगर गौर करिए तो उस पर भी किसी भी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, पीछे गुरु और आगे केतु। जो केतु यहाँ पे व्यक्ति को सामान्यतया थोड़े से मति बुद्धि का kamjor या कई बार भ्रमात्मक स्थिति में ले जाने वाला, डिपेंडेबल बनाने वाला और साथ ही साथ व्यक्ति को कम पैसों पे जीवन में नौकरी करने वाला बना देते हैं। इस क्षेत्र में मंगल व्यक्ति अगर खुद के बल पे कुछ काम करे, अपना कोई भी काम करे, किसी के यहाँ नौकरी करने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप खुद का काम अच्छे तरीके से कर सकते हैं और आपको खुद का ही काम करना भी चाहिए। ये मंगलिक बनाते हैं, पता नहीं आपने विवाह जिनसे किया है वो मंगलिक है कि नहीं है, पर वस्तुतः आपकी कुंडली में नवांश कुंडली खाली है, बिना विवाह मिलाए अगर किए होंगे तो इस वजह से भी परेशानी जीवन में बनती है, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे मानसिक हो। अगर कुंडली न मिले और अच्छे अंक से न मिले और भाव मिला ना हुआ हो तो निसंदेह वो परेशानी कितने तरीके से खड़ी कर सकती है जीवन में, ये बात भी देखने को मिलता है। मैं जल्दी जल्दी तो नहीं हूं, बिल्कुल सामान्य हूं और नॉर्मली हूं। अष्टम भाव और बारह एकादशवें भाव के अधिपति गुरु स्वग्रही होकर के बैठे हैं। अब ये बात इस बात पर निर्भर करेगी कि व्यक्ति के जीवन में लाभ कैसा रहा, उसने कितनी चीजें प्राप्त करी हैं। हालांकि मेरी बात इनसे नहीं हुई है, लेकिन फिर भी इस भाव के अधिपति यहाँ बैठे हैं और वो जन्म कुंडली में यहाँ के लिए अच्छे दृष्टि से देख रहे हैं, यहाँ के लिए सामान्य दृष्टि से देख रहे हैं, यहाँ के लिए और व्यापार और डेली बेसिस और डेली रूटीन और प्रत्येक दिन के आय के लिए भी अच्छा देख रहे हैं, पर राहु नीच का होकर के देख रहा है, इस वजह से वो अपने प्रभावों को मिनिमाइज करेंगे। उसी गुरु को आप नवांश में देखिए, स्वग्रही हैं, भाग्य का बल और व्यक्ति के पास प्रभाव, हर जगह गुरु अकेले हैं, पर गौर करिए यहाँ गुरु से chandrama का संबंध षडाष्टक में जा रहा है। व्यक्ति जिद्दी है, किसी के सुनने वाला नहीं है, अपने जेब में भले पैसे हो ना हो, दूसरों को देने के लिए तत्पर हमेशा रहता है, दूसरों से कर्ज लेकर के भी दूसरों को दे दे और खुद पिसता रहे। ये बात भी यहाँ जीवन में घटित हो रही है। इस वजह से ऐसा काम तो मत करिए, मत करिएगा, क्योंकि गुरु का प्रभाव यहाँ पे नहीं है।
ना तो इस भाव के अधिपति पे है, मंगल उल्टे देख ले रहे हैं और यहाँ के अधिपति जन्म कुंडली में चतुर्थ स्थान में बैठे हैं, तो व्यक्ति के जीवन में दूसरों को नौकरी देने के साथ साथ कई बार खुद को सरकार से जुड़ करके, अगर कुछ बात ऐसी बने तो व्यक्ति सरकार से जुड़ करके बिल्कुल ही नौकरी कर सकता है, खास करके स्टेट गवर्नमेंट में ये बात भी बनती है, क्योंकि chandrama केंद्र में बैठे हैं। सूर्य का संबंध भी बन रहा है, तो आपको नौकरी तो बिल्कुल सरकारी मिल जानी चाहिए थी, पता नहीं आप कर भी रहे हैं या नहीं, लेकिन आपने व्यापार की बात करी है और आपकी कुंडली में दरअसल आपने दवाई वगैरह के बारे में भी बात कही थी कि दवाई का business करता हूं। आपकी कुंडली के आधार पर दवाई में आयुर्वेदिक भी चलती हैं चीजें, और साथ ही साथ ऐसे कोई विशेषतया मैं यहाँ पे मंगल और शनि अगर संबंध में होते तो ठीक नहीं होती बात, पर यहाँ पे शुक्र और chandrama बैठे हैं। शुक्र है जन्म कुंडली के लग्नेश और chandrama है तृतीय भाव के अधिपति। ये युति यहाँ पे ठीक काम नहीं कर रही है, इस वजह से ही आपका कारोबार भी प्रभावित हो रहा होगा। यहाँ के अधिपति जन्म कुंडली में मित्र के साथ बैठे हैं, पर इस भाव पे किसी भी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, लेकिन शुक्र और chandrama देख रहे हैं, इस वजह से थोड़ा अच्छा चला था, लेकिन वो उतना ज्यादा अच्छा नहीं, क्योंकि ये युति यहाँ पे बहुत अच्छी नहीं होगी। दोनों बैठे दिग्बल क्षेत्र में है और कारक क्षेत्र है उनका, पर ये होते दरअसल हैं तो लग्न के अधिपति चतुर्थ में लग्नेश अपना काम बहुत अच्छा करेंगे, लेकिन trikbhav के अधिपति के साथ बैठने के कारण उनको मेहनत ज्यादा करना पड़ रहा है, ये बात है। और ऐसी स्थिति, क्योंकि यहाँ पे चतुर-, जरा गौर करिए तो चतुर्थ भाव के अधिपति के ऊपर किसी शुभ ग्रह का कोई प्रभाव नहीं है, वो बुध बैठे हैं तो केंद्र त्रिकोण का योग बना रहे हैं। तो जो चीजें आपको मिल रही हैं वो भी मैं बता रहा हूं कि क्यों मिली हुई हैं, और जो नहीं मिली हैं उसका भी कारण बता रहा हूं कि वो क्यों नहीं मिल रही है, क्योंकि वो ग्रह जो है वो पूरा स्टेटस मेंटेन नहीं कर रहा है, कहीं ना कहीं वो फ्लक्चुएशन में भी जा रहा है, यही कारण है। आपकी कुंडली में जब आप सप्तम भाव और अष्टम भाव, अष्टम भाव और बार एकादशवें को देख रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पे गुरु लाभ प्रभावित भी करेंगे, गुरु राहु से प्रभावित होने के कारण व्यक्ति को चिंता भी देते हैं, और साथ ही साथ उसको जितना देना चाहिए वो गुरु जितना देना चाहते हैं उतना नहीं दे रहे हैं, क्योंकि गुरु के ऊपर अगर कहीं से भी chandrama की दृष्टि पड़ जाए, बुध की दृष्टि पड़ जाए, शुक्र की दृष्टि पड़ जाए तो बड़ी अच्छी बात हो जाती है, उनका बल, बल बढ़ जाता है, लेकिन उनको कोई ऐसी दृष्टि मिल नहीं रही है। इस वजह से ही कुंडली का जो है वो छुपा हुआ धन है, छुपी हुई ऊर्जा है, छुपा हुआ थॉट जो है वो निकल करके सामने नहीं आ रहा है। यही इस कुंडली की समस्या हो सकती है। ऊपर से आप rahukidasha में हैं, इस कारण से भी व्यक्ति को परेशानी मिल रही है। मैं फिर भी एक बात कहता हूं कि चूंकि यह ग्रह वर्गोत्तम हो रहा है तो कुछ अच्छाइयां भी दे सकता है, जो कि निस्संदेह आपको गुरु को बल देने के बाद प्राप्त हो सकती है। आपको बल देना ही होगा अपने जीवन में शुद्ध भोजन का, शुद्ध व्यक्तित्व का, आचरण का और शुद्ध वातावरण का निर्माण अपने जीवन में करना होगा। आपकी कुंडली वृषभ लग्न की है, स्थिरता के साथ ही सारी चीजें प्राप्त होती हैं।
ये चीजें यहाँ तक खत्म। नवम और दशम के अधिपति होकर के शनि धन भाव में, ये बहुत अच्छा है। पराक्रम, भाग्य और कर्म के आधार पर व्यक्ति धन भी कमाएगा। यानी कि गुरु में शनि 2032 वाली दशा भी अच्छी रहेगी और 24 से 27 वाली दशा भी अच्छी रहेगी। 27 से 29 वाली दशा भी आपकी कुंडली में सुखदायक होगी। साथ ही साथ वहां पे हेडेक भी थोड़ा सा मिल सकता है। 27 से 29 तक वाली दशा आपके जीवन में मेहनत करवाने वाली हो सकती है और साथ ही साथ वो आपको मेहनती बनाएगी भी। उस समय आपका पराक्रम बढ़ेगा भी और आपको करना भी पड़ेगा। ये बात इतनी सी देता हूं। अब उसके बाद अगर मैं दशम भाव की चर्चा करूं तो नवम और दशम के बारे में मैंने चर्चा करी। शनि यहाँ पे बहुत अच्छे हैं और वो परिणाम भी दे रहे हैं। हालांकि शनि अस्त है, तो जब ग्रह अस्त हो जाए तो वो अब क्या क्या करेगा, अब जरा गौर करिए। तो जब ग्रह अस्त होगा शनि तो नवम और दशम भाव के प्रभावों को कमजोर करेगा। इसका मतलब है कि व्यक्ति के भाग्य के बल को कमजोर करे और कर्म क्षेत्र में उसका सहयोग कम मिलने लगे ग्रह की दशा में, या ग्रह स्वयं भी कमजोर हो जाता है। लेकिन व्यक्ति को न्यायप्रिय बनाएगा, शुद्ध बोलने वाला बनाएगा, उसका बेसिक नेचर होगा वो सबके साथ न्याय करेगा, गंभीरता देगा और कई बार व्यक्ति का काम धीरे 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 ही हो पर हो जाता है। ये बात भी दिखती है क्योंकि उसका कारक, अब शनि जिन जिन चीजों के कारक होंगे उन उन चीजों को अब परिणाम तो आपको मिलता रहेगा, उन उन चीजों का परिणाम मिलता रहेगा, परंतु इन दोनों भावों का प्रभाव मिनिमाइज हो जाएगा, kamjor हो जाएगा। इस वजह से भी जन्म कुंडली में भाग्य और कर्म दुखित हो रहे हैं, kamjor हो रहे हैं। इस बात को समझना होगा। अस्त ग्रह है तो kamjor यहां से तो करेगा, ये बात है। एकादशवें भाव के अधिपति और जन्म कुंडली में अष्टम के अधिपति के बारे में मैंने चर्चा करी, बारहवें के बारे में चर्चा करी। आप मांगलिक थे और वस्तुतः यह देखना होगा कि आपने विवाह किनसे किया है। दूसरी बात, यहाँ पे मंगल राहु का प्रभाव, धन आने में मशक्कत, हालांकि स्वग्रही है तो एक सामान्य धन देते हैं, पर यह मशक्कत अभी जारी रहेगी। गणेश चतुर्थी का व्रत आपको जरूर ही निदान दे सकता है। गणेश जी के मंत्रों की आराधना, अथर्वशीर्ष का पाठ और घर में एकादशी का व्रत और नियम से पूरे तरीके से पूरे नियम के साथ करिए, ताकि आने वाली गुरु की दशा आपके लिए कष्टदायक सिद्ध न हो। एक बात और बताता हूं, यहाँ पे chandrama आप थोड़े लुंज पुंज भी हैं, सुस्त भी हैं, दाम्पत्य को लेकर के आपके मन में कोई उत्साह ना हो, ऐसा मैं कह सकता हूं। साथ ही साथ यहाँ पे गुरु का प्रभाव आपको कई बार बातचीत करने वाला बनाता है, पर पत्नी बातचीत करने के लिए तैयार नहीं होती है, ऐसा भी हो सकता है। या अक्खड़ बुद्धि की हो, या फिर वो थोड़े आ, विचार में कई बार मतभेद सा बना रहे, या दोनों ही बहुत ही ज्यादा तेज हो जाते हैं तो भी एक टेबल पे बैठ नहीं पाते, ऐसी भी स्थितियां बनती हैं। हालांकि फिर भी उसकी स्थिति kamjor नहीं होगी, क्योंकि लग्न पे गुरु की दृष्टि है, यहाँ पे गुरु की दृष्टि मित्रवत हो रही है, यहाँ पे थोड़ी सी सामान्य जा रही है, लेकिन फिर भी वहां chandrama बैठे हैं तो एक सुकुमारता का का प्रभाव देख रहा हूं, बहुत ज्यादा वो एक्टिव नहीं है, ये कह सकता हूं। दशमांश कुंडली में गुरु मंगल बुध, व्यवसाय करिए खुद का, अपने गले पे बैठिए, कुछ भी काम करना हो, आपकी कुंडली में गुरु मंगल बैठे हैं, टिम्बर का काम कर सकते हैं आप। आपकी कुंडली में खाने पीने की सामग्री, लाल चीजों का कारोबार और नेटवर्क कनेक्टिविटी का काम, नेटवर्किंग से भी संबंधित आप कारोबार कर सकते हैं। टावर लगाने का काम भी आप कर सकते हैं, बड़े बड़े होर्डिंग, बैनर, पोस्टर, इन सब चीजों का कारोबार भी कर सकते हैं। और ये ये तरह तरह की चीजें आपकी कुंडली में बनती है।
अब क्या बताऊं, ग्रह बल में मंगल बढ़िया बैठे हैं, दिग्बल, दिग्बल तो नहीं है, पर वो जिस अवस्था में बैठे हैं उसके आधार पर उनका बल बढ़ेगा, क्योंकि वो भरणी नक्षत्र में बैठे हैं और नक्षत्र के अधिपति शुक्र बढ़िया बैठे हैं, खराब नहीं बैठे हैं। उसके बाद आपकी कुंडली में शनि का बल बढ़ेगा, rajyog कारक स्थिति में है, चतुर्थ और दशम के अधिपति और पंचम भाव के अधिपति, ये युति सबसे ज्यादा अच्छी बात है। अगर व्यक्ति के जीवन में कुछ मिला हुआ है तो उसके पीछे यही कारण बनता है। बाकी अगर कुछ नुकसान तो यहाँ पे और यहाँ पे शनि केतु का प्रभाव व्यक्ति के जीवन में सोचने वाला नहीं बना रहा है, व्यक्ति विचार नहीं करता है, उसकी डिपेंडेंसी कभी हटती ही नहीं है, वो हमेशा किसी दूसरे के ऊपर आश्रित रहता है। ये राहु केतु का प्रभाव रहेगा। और परेशानी यहाँ पे क्योंकि ये राहु ठीक नहीं है, ये अच्छे नहीं है, इस वजह से कमजोरी बन रही है। ये तो थोड़े से अच्छे इसलिए हैं क्योंकि मंगल देख रहे हैं, नहीं तो और भी ज्यादा खराब हो जाती बात। थोड़े से अच्छे इसलिए हैं क्योंकि गुरु देख रहे हैं, राशि का अधिपति और गुरु देख रहे हैं तो अच्छे बने हैं, नहीं तो और भी ज्यादा आपकी स्थिति खराब हो सकती थी। पर गणेश चतुर्थी का व्रत आपको बचा सकता है। होरा कुंडली की चर्चा करता हूं। आपकी कुंडली में जो होरा कुंडली बनी हुई है उसके आधार पर chandrama, राहु, केतु, सूर्य और शनि, इनकी दशाएं सामान्य और आपको मेहनत जो है वो आ, करने के बाद भी थोड़ा सा सामान्य परिणाम मिले, मतलब वो उतना उत्साह और उतनी ऊर्जा से परिणाम नहीं दे पाते। इनके अलावा बुध, शुक्र, गुरु और मंगल बढ़िया रहते हैं। गुरु की दशा अच्छी जाएगी, आपसे बल भी लेगी, ऊर्जा का प्रसार भी रहेगा, सकारात्मक माहौल भी बना रहेगा और मेहनत भी आप करेंगे और उसका परिणाम भी दिखेगा। ये स्थिति बनती है। अगर टोटल तरीके से मैं देखूं तो संतान का सुख आपके जीवन में दूर सा देख रहा हूं, पर संतति का सुख है। संतति का सुख ऐसा नहीं है कि नहीं है, बिल्कुल है, क्योंकि डी सेवन चार्ट में जो स्थिति देख रहा हूं वहां पे कई बार थोड़ी सी चालम मतलब टालम टोल वाली स्थिति बन रही है, चंचलात्मक स्थितियां बन रही हैं, पर ठीक ही है, मैं उसे kamjor नहीं कहूंगा। कई बार संतति बीमार भी होती है या वैचारिक मतभेद भी सामने से बनते हैं, उसको कई बार आपसे शिकायत भी हो जाती है। पर वस्तुतः इस कुंडली में वाहन वगैरह का सुख बहुत अच्छा है। इस कुंडली में थोड़ी सी मशक्कत के बाद ये सारी चीजें प्राप्त करी जा सकती हैं, क्योंकि शुक्र यहाँ दिग्बली है। डी सिक्सटीन चार्ट भी जन्म कुंडली में खराब नहीं बन रहा है, थोड़ी कमजोर की स्थिति तो है जरूर ही, सामान्य है, बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है तो बहुत ज्यादा बुरा भी नहीं है। और वस्तुतः आपकी कुंडली में मैं सर्वस्व अगर कहूंगा तो आपकी कुंडली के लिए विलंब है, पर आपके अंदर आतुरता भी है, ये दोनों है और दोनों लगातार है। साथ ही साथ मानसिक शांति और व्यक्ति की मृत्यु बड़ी अच्छी होती है, खराब नहीं होती है। मंगल वहां बैठे हैं पर स्वग्रही होकर के बैठे हैं, व्यक्ति को मोक्षदायक बना देंगे, मोक्ष का भाव बना हुआ है। लग्न में केतु राहु का प्रभाव है, चिंता तो आपकी जेहन में ही है, वो बनी रहेगी। पूजा मैंने बताया, गणेश जी के मंत्रों का जप बताया है, एकादशी का व्रत बताया है, बट वृक्ष को दूध अर्पित करने को कहा है, किसी मंदिर का दर्शन करने को कहा है। राशि के ऊपर ढैया और साढ़े साती का कोई प्रभाव नहीं है, पर फिर भी आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं। इनके कारण ये बात बनती है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार। गीता जी के आठवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? जो महात्मा है वो वस्तुतः मुझे प्राप्त हो जाता है और मैं उसे प्राप्त हो जाता हूं या वो मुझे प्राप्त कर लेता है, ऐसा भगवान ने कहा है। और महात्मा कौन? वेशभूषा वाले महात्मा नहीं, जो मन से महात्मा है, महात्मन जो मन से महात्मा है। और वस्तुतः जो विभिन्न प्रकार के जो नियम बताए गए हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार से, धर्म से और वेद से युक्त होकर के जो अपने जीवन का निर्वाह करता है, वही महात्मा है। अब फिर से नमस्कार करता हूं।